Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको high low high neck collar top बनाना बताऊंगी।
लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
ये मैंने डेढ़ मीटर फैब्रिक लिया है। सबसे पहले मैंने फैब्रिक को ट्रायंगल शेप में बिछा दिया है और इसका शोल्डर के लिए हम निशान लगाएंगे। मैंने छः इंच का शोल्डर लिया है और सीधी लाइन ड्रॉ कर दी है। और आर्म होल की लेंथ भी मैं छः इंच रखूँगी। छः इंच पर निशान लगाते हुए हम सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। और यहाँ से हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे और उसमें भी हम दो इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। मैंने ग्यारह इंच पर निशान लगाया है और सीधी लाइन ड्रॉ कर दी है। और आर्म होल के लिए हम डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे और राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे। और इसकी लंबाई मैं ट्वेंटी टू इंच रखूँगी। आप चाहे तो इसकी लंबाई बढ़ा भी सकते हैं। और बाईस इंच पर निशान लगा देना है हमें। राउंड शेप में हम बाईस इंच पर निशान लगाएंगे और राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे। और गले की चौड़ाई में थ्री इंच रखूँगी और पीछे की गले की लंबाई में एक इंच रखूँगी और आगे की गले की लंबाई में तीन इंच रखूँगी। और दोनों निशानों पर हम राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे। अब जो ये हमने आर्म होल ड्रॉ किया है और जो हमारा तीरा है उस पर हम दो इंच पर निशान लगाएंगे और आर्म होल से इस लाइन को हम जॉइंट कर देंगे। इस तरह से हमें इसे जॉइंट कर देना है। अभी इसे हम कट कर देंगे। तो ये मैंने इसकी cutting कर दी है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल देंगे और इसे हम वापस से डबल फोल्ड करते हुए फ्रंट नेक की cutting कर लेंगे। अभी ये मैंने फ्रंट का पार्ट लिया है और नीचे से ऊपर हम छः इंच पर निशान लगाएंगे और इसमें हम हाई लो का शेप ड्रॉ करेंगे। जिस तरह से आप video में देख सकते हैं उस तरह से हमें हाई लो का शेप ड्रॉ करना है और इसे कट कर देना है। तो इस तरह से मेरा फ्रंट का पार्ट होगा। अभी ये मैंने बैक का पार्ट लिया है और इसके सेंटर में हमें बैक नेक की साइड पर चार इंच पर निशान लगा देना है और छोटा सा कट लगा देना है। तो ये देखिए मैंने इसमें कट लगा दिया है। अभी ये मैंने इसी शेप की पट्टी कट की हुई है। इसे हमें कट के ऊपर रखते हुए सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हम इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए पट्टी को अंदर की साइड मोड़ देंगे। ये देखिए मैंने इसमें पट्टी अटैच कर दी है। अभी एक पार्ट के ऊपर हमें दूसरा पार्ट उल्टा रखना है और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं। तो ये देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हमें इसके आर्म होल पर तिरछी पट्टी अटैच कर देनी है और इसे डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड मोड़ देना है। ऐसे ही हम दूसरे आर्म होल पर भी तिरछी पट्टी अटैच कर देंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड मोड़ देंगे।
तो ये देखिए मैंने इसमें तिरछी पट्टी अटैच कर दी है दोनों आर्म होल के ऊपर। अभी हमें इसे उल्टा कर देना है और साइड से दो इंच का गैप देते हुए हम इसकी फिटिंग कर देंगे। उसके बाद हमें इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगानी है या फिर आप इसमें स्टिच करवा लीजिए। स्टिच करवाने पर ही इसका फॉल बहुत ही अच्छे से आएगा। तो ये देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर दी है और नीचे की बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड कर लिया है। अभी हम इसमें कॉलर अटैच करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमें इसके नेक का मेजरमेंट लेना होगा। पूरे राउंड नेक का हम मेजरमेंट ले लेंगे। तो ये मेरा अठारह इंच आ रहा है और ये मैंने एक पट्टी ली हुई है जिसकी लंबाई मैंने उन्नीस इंच रखी है और चौड़ाई मैंने छः इंच रखी है। सबसे पहले हमें पट्टी को डबल फोल्ड करना है और इसके साइड में हम सिलाई लगाएंगे। नीचे से क्वार्टर इंच हम छोड़ देंगे और वहाँ तक हमें सिलाई नहीं लगानी है। दोनों साइड से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। अभी हम इसके कोनों को कट कर देंगे और पट्टी को हम सीधी साइड पर पलट देंगे। दोनों साइड से हमें इसे सीधी साइड पर पलट देना है। अभी इसे हम नेक के ऊपर अटैच करेंगे। जो हमने नीचे क्वार्टर इंच एक्स्ट्रा छोड़ा था वहाँ से हमें इसे अटैच करना है। बैक साइड से हम इसे अटैच करना स्टार्ट करेंगे। तो पूरे राउंड नेक पर हमें पट्टी को अटैच करते हुए सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इसमें पट्टी अटैच कर दी है। अभी इसमें हम छोटे-छोटे कट लगाएंगे और जो हमारे अंदर की सिलाई है उसे अंदर दबाते हुए हमें इसकी बॉर्डर को फोल्ड करना है और फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए हमें पूरे राउंड नेक के ऊपर सिलाई लगानी है। तो ये देखिए मैंने इसमें कॉलर अटैच कर दिया है और बैक साइड से हम इसके ऊपर हुक्स एंड आईज बना लेंगे। तो इसी के साथ ही हमारा high low top बनकर रेडी हो चुका है। फ्रेंड्स, इसकी लेंथ मैंने कम रखी है, आप चाहे तो इसकी लेंथ बढ़ा भी सकते हैं। तो इसी के साथ ये हमारा designer high neck high low top बनकर रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये video पसंद आया तो इसे LIKE,SHARE ज़रूर करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ इसे subscribe कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।